हेलो स्टुडेंट आज मैं आप लोगों को ब्लॉटिंग हाइब्रिडाइजेशन और आटो रेडियोग्राफी बताने जा रहा हूं यह टॉपीक इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि जब आप डेने फिंगर प्रिंटिंग को अगर आप 12 लेवल पे एंसेटी लेवल पे आटो रेडिग्राफी बट इसको बहुत सिंपल वेवल समझने की कोसिस करेंगे स्टार्टिंग करते हैं ब्लॉटिंग से देखिए ब्लॉटिंग और हैबिडेशन दोनों कभी-भी एक साथ भी उसक्या जाता है बट मैं अलग-अलग इसलिए बता रहा हूं कि इन दोनों क मीनिंग अलग-अलग होता है ठीक है स्टार्ट करते हैं ब्लॉटिंग से देखिए ब्लॉटिंग क्या होता है ब्लॉटिंग तो देखो अगर आप लोग को याद होगा कि आपने अभी तक का जो प्रोसेस पढ़ा था उसमें इलेक्ट्रोफोर्सिस पढ़ लिया जब इलेक उस जेल में वेल्स थे और उस वेल्स में आपने डियने को या आरेने को या प्रोटिन जो भी आपने उसको क्या कर आया था लोट कर आया था और आपको वो बैंड मैंसे बना की दिखा दे रहा हूं ऐसे कुछ बैंड बना की दिखा दे रहो रैंडम ली ठीक है कुछ भी य टेक्निक में जो Nucleic Acid या Protein Nucleic Acid में कुण कुन आ गया आपका आ गया DNA आ गया RNA आ गया या अल् dovecle ox acid या protein और Protein इस को आपन이지 zelf के अल रन कराया था यो 페ल तह today है तो block में क्या क्या जाता है कि इनको एक झालों मेंब्रेन या फिर एक नइट्रो Kelly ऄंदम्राइल है स्थिर कर देते हैं , क्या करा देते हैं , सपोस् Leonardo मां लेते हैं कि यह क्या चीज़ था ? यह था नैलोन मेंबरन था फोस्ट क्या था ? क्या था ? था ? नैलोन मेंबरन मेंबरन क्यों कि अभी वर्तमान में सबसे ज्यादा यह यह ब्लॉटिंग के लिए नाइट्र सेललोस मेंब्रेन की यूज होता है हना तो देखे आपने क्या किया कि यहां से जो एक साइड आपको जेल दिख रहा होगा ना यह क्या था जेल था ठीक है अग्रोस जेल अब उसमें से यह जो डियने आप जो रखे थे यहां पे यह जो यह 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 ठीक है किसी दूसरे solid support बोल सकते हैं आप nylon membrane में उनका क्या कराना स्थांतरंग कराके उसको fix कर देना fix immobilized क्या करा दिया आपने immobilized करा दिया इस्थिर करा दिया अब आप इस nitro cellulose membrane या nylon membrane को क्या करोगे आगे experiment के लिए use करेंगे चाहो ताब इस cotton radiography में देख भी सकते हो अगर आप इसको color strain करना चाहते हो या फिर radio active label से strain करना चाहते हो तो करके direct आप इसको UV light में देख सकते हो बढ़े चमकतवा दिखाई देगा लेगिन अगर आपको कुछ और भी experiment करना जैसे कि हम hybridization पढ़ने वाले हैं तो उसमें हम इसको आगे की और process करेंगे जो सबसे पहले important topic पहले point क्या था blotting था ठीक है blotting का मतलब simple सा है क्या है क्या बताए मैंने आपको it is a method of transferring protein DNA और RNA onto a carrier carrier में क्या-क्या बताए मैं जैसे natrocellose ठीक है nylon membrane अट एक स्ट्रा ठीक है तो यह था आपका blotting तो मैं यहाँ पर define कर दिया हूँ ठीक है yellow color में लिखा हुआ है आप इसको एक बार note करेंगे ज़रूर बहुत अच्छा point है यह हना क्या बताए मैं इसमें यहाँ पर बताए हूँ कि a blot is a technique on method of transferring protein DNA और RNA onto a carrier like natrocellose और nylon membrane ठीक है बहुत इंपोर्टेंट रहेगा बस इतना ही इंपोर्टेंट है हना blotting के लिए अब देखते हैं hybridization अच्छा एक चीज़ और आप लोग को बता देता हूँ हना जब से मान लो कि अगर आप से कभी-कभी ऐसे मिल जाए कि blotting types तो actual में वो hybration की type थे ठीक है मैं भी आप लोगों बताए कि कभी-कभी दोनों टप से एक ही चीज़ों के लिए उसका जाता है प्रों hybration एक टेकनीक होगा जो बताऊंगा क्या है उसके लिए blotting compulsory होता है इसलिए कभी-कभी दोनों के लिए common terms use कर लेता है जैसे कि देखो example बता देता हूं मैं जैसे कि कभी-कभी आपको मिल गया blotting के types ठीक है blotting के types तो अगर आपको blotting के type पूछा जाए तो आप simply बताना की blotting जो होता है वह आप तीन type से पढ़ते हो ठीक है एक होता है southern blotting ठीक है southern blotting एक होता है नदन और एक होता है western अब आपको क्या लगता है वह क्या याद करना चीए देखो मालो गलती से यादर आपकी exam में आ गया competitive exam ही है simple से याद रखना सिर्फ एक ही चीज़ी याद रखो क्या कि southern blotting जो होता है यानि कि जो आप immobilized करा रहा थे जेल से cellulose, nettocellulose membrane में क्या था? DNA था और यदि आपको वो बोले कि northern blotting तो याद रखना कि जो जेल से जो ट्रांसफर कराये थे वो क्या था? वो RNA था और यदि कोई बोलेगा आपको western blotting तो आप जो immobilized कराये थे वो कोई protein था actual में यह है clear southern blotting, northern blotting and western blotting किस के लिए हम यूज़ कर रहे है? DNA, RNA और प्रोटिंग के लिए यूज़ कर रहे है बहुत simple था आगे बोड़ते हैं अब next हम देखते है hybridization क्या है? ठीक है? तो in molecular biology मतलब molecular biology के terms में वाला बता रहे हो न यह नहीं कि आप दूसरे genetics हैं दूसरे topic क्या आप ही chemistry में पहुँची गए ठीक है? मैं आपे biology में भी molecular biology हम पढ़ रहे है उसके respect हम बता रहे है कि hybridization क्या होता है? ठीक है? तो hybridization क्या होता है? hybridization is a phenomenon इनिवे single stranded DNA और RNA molecules annals to complementary DNA और RNA मतलब एक ऐसा घटना है कि जिसमें आप single stranded DNA और RNA को किसी उसके complementary DNA और RNA के साथ क्या करते हो? जोडते हो ठीक है? एनिल्स करते हो तो उस condition में हापे हम hybrid वड़ाता है इसी को हम क्या बोलते है? hybridization क्या है ठीक है? मैं लिग देता हूं point को देखी यहाँ पर मैंने जो definition लिखा है? ठीक है उसमें ने protein को include नहीं किया है. ठीक है अगर मैं protein को include करता हूं? अगर मैं किसको include करता हूँ, protein को तो अगर जो jail में अगर आप protein डाले होगे तो उस condition में यहाँ पे जो probe होगा जिसके साथ आप complementary जो attachment कराते हैं वो भी protein ही होना चाहिए तो protein interaction प्रोटीन से ही होने वाला है DNA का interaction DNA से और RNA का RNA से DNA का interaction आप DNA से करवाओगे और RNA का interaction आप RNA से करवाओगे ठीक है, हलाकि आप DNA का interaction RNA से भी करा सकते हैं लेकिन हमको particular काम के लिए particular molecular use करें तो जाद अच्छा है ठीक है, तो कुल मिला कि यहाँ पे बात आ रही है कि हम किसी complementary के साथ उसका क्या करा रहे हैं जोड रहे हैं उसको ताकि हम उसके बारे में अच्छा से study कर सके बट क्यों जोड़ना है, क्यों काम करना है यह सब आप तब को तभी समझाएगा जब आप इसके application वाले पार्ट को समझोगे जैसे सबसे पहले आपको से अभी तक आपको क्या याद रखना है है अब इतने याद रखना है है अब इतने याद रखना है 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 कि एक ऐसा टेकनिक है मेथड है जिसमें आप single strand DNA single strand RNA यह किसी protein को उसके complementary DNA RNA और protein रिस्पेटव बात करूंगा तो mostly जो होता है वो antibody use किया जाता है ठीक क्या use किया जाता है mostly antibody use किया जाता है तो उसके साथ आप क्या करते हो जोडते हो क्योंकि antigen antibody interaction आप पढ़े हो गए ठीक immunology में आपको मालूम होगा कि antigen क्या होता है antigen को भी protein molecule हो सकता है ठीक है antibody और antibody वो होता है जो antigen के साथ bound करता है तो जैसे DNA के लिए में complementary DNA यूज किया RNA के लिए complementary RNA यूज किया हाना तो वैसे ही किसी protein का जब complementary protein होते से बाइंट करता है तो हम सीधा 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 उसके immunotechnic में यूज करते हैं यानि कि सीधा सीधा वो सकता हूं antigen antibody based interaction that is antibody use होने वाला है antibody use होने वाला है बट हम mostly क्या पढ़ते हैं आपकी syllabus में क्या रहता है आपकी syllabus में DNA वाला ही रहता है ठीक यानि कि मैं DNA fingerprinting बस दिया है ना उसी रिस्टेट हम पढ़ रहे हैं इसको ठीक है तो हम hybridization technique को तीन category divide करके पढ़ते हैं कितने तीन क्या क्या है वो hybridization को आप तीन टैट्स न पढ़ते हों और वो तीन टाइप क्या क्या है hybridization का southern hybridization, northern hybridization और western hybridization देखिए, same way concept जो blotting वाले में था southern hybridization किसके लिए था DNA के लिए था, northern किसके लिए था, RNA के लिए था, western किसके लिए था protein के लिए था, भुलना मत ठीक है अब hybridization के टैक्निक में जो सबसे मतपून चीज होता है, वो होता है probe, क्या probe, इसको समझना बहुत जोरी है, probes ठीक है, तो कि anxiety में भी यह terms आपको मिल जाएगा, probes ठीक है actual probes होता क्या है अगर मैं इससे साब्दिक meaning में जाऊंगा जो इसका नाम जो है actual biology से नहीं बोल रहा हूं है, normally probes को normal meaning क्या होता है किसी का जाच करना यह कोई चीज का रहस्य को पता करने के लिए जो आप use करते हैं कोई कोई चीज को जब आप उसके use करते हैं application के फॉम पे तो हम उससे probes कहते हैं, ठीक है क्या करने के लिए किसी चीज को पता करने के लिए कुछ खोजने के लिए ठीक है, तो हम उससे क्या कहते हैं probes कहते हैं, ऐसे चीज़ों क्या कहते हैं probes कहते हैं इसके use हम किसी चीज को खोजने के लिए किसी से जानकारी हासिल करने के लिए करते हैं हम molecular biology में पढ़ रहे हैं, molecular genetic में पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर probes कौन है, उसको कैसे define करेंगे, यह देखते हैं, देखें, यहाँ पर अपर कैसे define कर रहे हैं, प्रोब को, molecular probe जो हम, molecular probe जो बोल रहे हैं, molecular biology जो प्रोब उसके लिए, कि molecular probe are small DNA, RNA और antibody that recognize the complementary sequence in DNA, RNA और complementary protein, ठीक है, देखें, अब आपकी दिमाग में सवाल आ रहा होगा, कि probe को हम, क्या सब के लिए एक दुसरी के लिए उसकर सकते हैं, क्या DNA वाला प्रोब रहेने के लिए, वो protein के लिए, तो ऐसा नहीं है, DNA probe आप DNA के लिए उसकरेंगे, RNA probe, RNA के लिए, और protein के लिए probe हम antibody उसकरते हैं, ठीक है, तो मैं इसको लिख देता हूँ, probe के अगर हम बात करेंगे, तो probe जो है वो, probe जो है वो आप DNA probe उसकर सकते हो, RNA antibody, ठीक है, DNA probe आप इसके किस में उसकरोगे, आप करोगे, southern blotting में, ठीक है, southern blotting में, southern hibridation में उसकरोगे आप, और RNA probe, आप इससे उसकरोगे, नदन, किस में, नदन, hibridization में आप इसकी उसकरोगे, और antibody किस में उसकरोगे, आप western, hibridization के किस में, आप क्या उसकरोगे, antibody use करोगे ठीक है देखी अब probe fluorescent भी हो सकता है non fluorescent भी हो सकता but mostly used ठीक है mostly कौन से use क्या जाता है fluorescent probe used क्या जाता है ठीक है mostly fluorescent probe ठीक है तो mostly fluorescent probes are used fluorescent के लो समस्ते हो न जो एक विशेश वेलेंग के light को absorb करता है और दूसरे वेलेंग के light को क्या करता है emit करता है आप जिसे आप किसी UV light किसी frame में आप उसका अच्छे से देख सकते हैं चमकता हुआ देख सकते हैं ठीक है जो light emit करता है अच्छा खासियत यह है ना इस probe मतलब fluorescent probe की खासियत यह है कि यह fluorescent तभी होगा जब यह अपने से बाइंट करेगा तब यह खासियत है मतलब जिससे आपको compliment से बाइंट कराना है उससे जब बाइंट कर लेगा तब वो fluorescent दिखाई देगा ठीक है अब हम देखते हैं कि आपके पास बुग में जो है Southern Hybridation का ही जिक्र है तो हम Southern Hybridation को देखते हैं कि इसमें क्या होता है देखिए आपको तो यह मालूम होगा कि Southern Hybridation जो है वो किसके लिए होता है अब आपने पढ़ा है कि किसके लिए होता है for DNA के लिए होता है ठीक है दूसरे important point आपको इसके लिए क्या क्या requirement लगने वाला है ठीक है तो क्या के requirement है बताईए आप फटा-फट सोचिए क्या के requirement है क्या के requirement होगा एक तो आप जो electro forest forest कराए थे वाला जेल चाहिए होगा ठीक है तो मिलिक देता है electro forest gel ठीक है यह requirement है दूसरा आपको क्या चाहिए आपको चाहिए natrocellos membrane ठीक यह फिर nylon membrane चाहिए क्या चाहिए nitrocellulose membrane चाहिए यह फिर nylon membrane चाहिए ठीक है तीसरा आपको चाहिए alkaline solution चाहिए ठीक है क्यों चाहिए मैं बताऊंगा ठीक रुख जाओगी और चौन्था चीज आपको क्या चाहिए इसके लिए आपको चाहिए क्या प्रोब चाहिए प्रोब ठीक है और जिसमें हम हैविट्सन कराएंगे वो हैविड़िजेशन किट चाहिए होगा ठीक है हैविड़िजेशन किट आपको चाहिए होगा ठीक है इसके लाबा जो अभी टेक्निक है वो दिखाने वाला उन जो बस वही आपको याद रखना है मिनली ठेक है अच्छा यहाँ पर जैसे कि मैं बतायागी एक चीज़ तो किलियर होगा कि आप जेल जेल इटरोस पर चुकि हो तो जेल वाला किलियर था अपन ब्लॉटिंग में यूज़ करते हैं एकलाइल सॉलूशन क्यों यूज़ किया है एकलाइल सॉलूशन इसलिए करना है ताकि हम जेल में जो प्रेजेंट डिने होगा ना उसो क्या करते हम डिनेचर करते क्योंकि डिने डबल स्टेंड होता है और आपको कैसा चाहिए इसको अतनी से अच्छा से point बना के लिख लीजेगा ताकि हम क्या कर सके double strand DNA को denature करके क्या करके denature करके single strand DNA में convert कर सके इसलिए double strand DNA को denature करके single strand DNA में अपने क्या करना है blood करना है ठीक है तो यह important था अलकि यह फिर भी तुहार NCRT level में नहीं है college level में आ सकता है probe का role है अब देखे NCRT level में probe का क्या role है ठीक है इस point को भी मैं आप नोट करके लिख दे रहा हूँ यहाँ पे NCRT level में आप अगर पढ़ोगे तो VNTR as based probe उस करने वाले हो based probe अब यह NTR क्या होता है मैं इसका class lecture दे चुका है बताने की जर्वत नहीं रिपेटेट से इन सिक्वेंस है variable number of tandem repeats है variable यानि की अलग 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 इनसान में उसका जो number होगा वो different different हो सकता है ठीक है और number वही और टीफर variable number of क्या tandem repeats था क्या था tandem repeats variable number of tandem repeats जो बार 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 ठीक है repeats हुए है और VNTR की खासत क्या है यह जानने के लिए आप पढ़ लीजिएगा notes में देख लीजिएगा मैंने last video में बताया ही है तो याद रखिएगा कि VNTR based probe आप यूज़ करने वाले हो इसलिए मैंने VNTR पढ़ाया था जैसे जैसे मैं आगे वीडियो बना रहा है आप लोगो समझ आगे होगा कि वो topic मैंने आप लोगो क्यों बताया ठीक है सब एक दूसरे से कही नहीं पर लिंक दिखते जा रहे है क्यों पढ़ा रहा था मैं यह अब समझ आगे हो मैंने क्यों आप लोगो satellite DNA VNTR सब क्यों बताया polymorphism क्यों बताया क्योंकि आप hybridization की technique में यूज़ करने वाले थे इसलिए VNTR किसके लिए यूज़ करने वाले थे प्रोब के लिए ठीक है तो अब देखते हैं कि कैसे VNTR-based probe को यूज़ करके हम hybridization कराने वाले हैं तो आपको ये तो समझ आ गया होगा कि कैसे blotting के बाद hybridization का process कराने वाले हैं तो यार blotting में आपने बड़ा simple सा बताया था कि जेल से हम Nitrocellulose membrane में ट्रांसफर करते हैं तो चलो कैसे करते हैं और देख लेते हैं फिर blotting के बाद hybridization तो बहुत ही easy होगी आप क्योंकि आप hybridization में एक probe लोग है और solution डुबा के आप उसको क्या कर दोगे hybridize कर दोगे तो starting से देखते हैं कि blot कैसे किये थे अपन यह समझाने के आप लोगों को बता रहा हूँ यह आप लोगों के लिए exam में बहुत important नहीं है लेकिन दिमाग में स्वाल आता है कि blot कैसे किये थे तो आप लोगों में बता रहा हूँ जो vibration जो cassette होता है मतलब एक box जो होता है उसमें क्या क्या होता है मैं आप लोगों को पूरा एक draw करके बता रहा हूँ ठीक है इसमें एक निचे की और सबसे base में कर अब जाओगे तो एक block support होगा ठीक है इसके उपर आपको क्या डालना है इसके उपर आपको एक filter paper डालना होगा ठीक है filter paper filter paper को मैं एक नॉर्मली ऐसे बना दे रहा हूँ ये filter paper है ठीक है क्या है ये filter paper है ये आपका filter paper है filter paper filter paper के उपर आप क्या डाल देंगे filter paper के उपर आप क्या डाल देंगे gel डाल देंगे ठीक है जो electro forces कराए थे न वाले gel यहाँ पर मैं डाल दूँगा ठीक और फिर उस gel के उपर आपका जो main membrane जो आप यूज़ करने वाले थे कौन से membrane कौन से membrane use किये gel के उपर क्या रख fuzzy हूँ आप nitro cellules membrane डाल देखते हैं इस आपका क्या था यह आपका jail था क्या था jail और उस jail के उपर आपने क्या रखा हुआ है जेल के उपर आपने क्या रखा हुआ है membrane रख All mitigation nitro cellules membrane या फिर nylon membrane जो सबस्यादा यूज होता है ठीक है फिर उसके उपर आप क्या रख देंगे उसके उपर फिर से आप पिछा देंगे फिर से फिल्टर पेपर रख देंगे तो मैं यहाँ पर लिख दिया अगला फिर से क्या आगया फिल्टर पेपर आगया ठीक है यह क्या रख दिया आपने फिर से फिल्टर पेपर रख दिया फिल्टर पेपर के बाद ठीक है आप पेपर टीशू यहां पर रख देंगे ठीक है पेपर टीशू यह मैं रख दिया ठीक अब उसके बाद आप उसमें कोई weight डाल देंगे ठीक है अब मैं इसके उपर क्या कर दूँगा weight weight डाल दूँगा ठीक और इस प्रोसेस को complete करने के लिए कुछ समय के इसको छोड़ दूँगा हना यह actual base है मैं जो तरीका बता रहा हूँ कि कैसे उस cassette में होता है चीजे इवेंट क्या क्या रहती है वह आप लोग को बता रहा थैं ठीक है न और इसको हम कुछ समय के लिए क्लिए अगर देते हैं छोड़ देते हैं तो देखो अब step में अगर मैं आऊंगा तो step में सबसे अगर हम fundamental step में आएंगे तो सबसे पहले क्या हुआ था सबसे पहले आपने देखा होगा following electrophoresis ठीक है सबसे पहले आप क्या करेंगे पढ़ डाले हो न electrophoresis करा होगे आफ ठीक है electrophoresis उसके बाद आपने क्या करवाया उसको alkali solution में डुबा कि उसको क्या किया denature किया ठीक है क्या किया denatured in किसको denature किया आपने denatured in strong alkali solution ठीक है फिर क्या किया फिर blotting करवा दिया आपने अब blotting कैसे किया मैं दिखाया आप लोग को ठीक है अपने क्या करा दिया blotting करवाया ठीक तो यह यहां तक का process था blotting का blotting के बाद आपने क्या करवाया hybridization करवाया hybridization कराने के लिए क्या किया आपने probe solution लिया या फिर नैलोन मेंब्रेन जो अब यूस की होना उसको डुबा दिया ठीक है तो उसी हम क्या बोलते हैं fixation step बोलते है fixation step actual में अब हुआ क्या देखो अब आपने क्या किया था ना अब मैं आपको समझार हो ध्यान देखिएगा आप क्या किये एक container लिये ठीक है उसमें उसमें आपने solution भर लिया ठीक है को solution भर लिया इस container आपने क्या किया solution भर लिया उस solution में क्या होना चाहिए उस solution में fluorescent probe होना चाहिए क्या होना चाहिए उसमें fluorescent probe होना चाहिए ठीक है यह solution में क्या है fluorescent probe है ठीक है इसके अंदर fluorescent probe रखा हुआ है लेकिन यह fluorescent तब ही होगा जब अपने complementary देने के साथ bind कर लेगा ठीक है यह सब क्या है प्रोब है ठीक अब आप जब blot करा डालेंगे तो वो जो natrocellus membrane था ये ठीक है इस part को इसमें क्या कर दोगे डुबा दोगे जब वो क्या हो जाएगा अब क्या करा लोगे जब blot करा लोगे तब ठीक है मैं उस blot membrane को क्या कर दिया इसमें ला दिया ठीक है जब blot करवाया था तो इसमें जो डेने थे वो जेल के जो डेने थे वो इसमें क्या हो चुके थे आ चुके थे तो मैंसे band एक दो चाट वैसे से बना दे रहा हूं ठीक है जिस समझाने के लिए उसे बैंड आ चुका है ठीक है अब जब हैब्डिशन कंप्लीट होगा तब कहानी क्या होगा देखो ये वाला मालो कोई प्रोब जो है इसके साथ बैंड करता है जो जिसके साथ कॉम्प्लिमेंटरियों को उसी के साथ बैंड करेगा किसी के भी साथ बैंड नहीं करेगा जो जिसके साथ कॉम्प्लिमेंटरियों को उसी के साथ बैंड करेगा तो जब हैब्डिशन कंप्ल जेल था इसमें डियने का बैंड था था कि नहीं उस बैंड को मैं दिखा दे रहा हूं ठीक है देखिए सब्समान लेते कि यहां पर बैंड था यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर ऐसे दिखा दिया ठीक है उसके आपने ब्लॉटिंग करवाया था है ना और आपने उसको क्या किया ट्रांसफर करवाया था देखो पूरा कॉंसेप्ट को भी लाश्ट अदम सरांस में समझा रहूं देखिएगा ठीक है ठीक है ठीक है नेटो से लेजम में क्या कर दिया ट्रांसफर कर दिया चलो मैं ये भी बना कि आपको दिखा दे रहा हूं कि निचेड है मतलब single strand है ठीक है ठीक उसके अधावने क्या करवाया आपने उसके बाद hybridization करवाया क्या करवाया एक लग इस टेप में क्या कराया आपने hybridization करवाया ठीक है hybridization कराया है Hybridation कराने के लिए आपने प्रोब भीस है था solution में याद कीजिए ठीक है तो मैंने क्या दिखा रहा हूं यहाँ पे देखो यह probe solution था और इस probe solution में आपने किसको दूबा दिया था यह क्या था जी, यह probe solution था, probe solution ठीक है, और इसमें आप यह क्या देख रहे हैं, यह आपका nitrocellus membrane को आपने किसमें दुबा दिया है, इस probe solution में दुबा दिया है, अब probe solution में आप बोल भी रहो न, probe मतलब उसमें probe होंगे, राइट, उसमें probe होंगे, अब यार, जो सब complementary होगा, वो उसके साथ क्या कर लेगा, bind कर लेगा, मालते यह और यह उसका complementary था, तो बैंट कर लिया, तो final scene क्या है, final scene यह है, तो final scene यह है, कि जो DNA का जो band था, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे तिन band था, एक, दो, तिन band, और यह तर दो band था, राइट, यह तिन कौन कौन सा है, एक, यहाँ पे बना दे रहा हूँ, दो, तिन, आप देख लिज अच्छे से, ठीक है, वास्तों में उस band को, क्या naked, मतलब को मालूम था, tracking die के कारम पता था, लेकिन जब मैं membrane cancer करा दिया था, तब तो, हाँ पे die use नहीं किया थे, वो तो jail में दीख रहा था, jail में थो tracking die से दीख भी रहा था, कि कौन सा idea ने band गया है, राइट, अब मैं क्या करा दिया, हैब dash ने करा दिया, आपने देखा होगा कि मै है, यहाँ पे have dash किसके साथ करवाया, जो से कॉंबले मान लेती कि जो पहला band था इसके साथ, देखी जो चमकता हुँ दिखा रहों blue color में, एक वो हो गया, और दूसरा में दिखाया, second वाली इनके साथ वो band किया, राइट, तो वास्तों में जब आप fluorescent probe use कि होना, तो जब आ complimentary था, अब आप सोच रोगे कि यह कहां पे काम हैगा, यह काम हैगा DNA finger printing में, यह काम हैगा, हम visage gene जिसको हम पकड़ना चाहरे थे, पहचाना चाहरे थे, उसको dictate करने के लिए, पता करने के लिए, recognize करने के लिए, हम यह hydration technique यूज़ करते हैं, अगर यह RNA के respect में था, तो हम उस process messenger RNA, या कोई visage quote करने वाले protein के RNA को हम dictate करने के लिए कर सकते हैं, अगर हम बात करेंगे protein के respect में, तो protein respect में हम कोई ऐसी visage protein को पता करना चाहते थे, जो हमारे body के लिए इंपोर्टेंट होगा, तो उसके लिए हम antibody use किये थे, प्रोब में, वह अला technique था, ठीक है western blood का, लेकिन उद्देश ही यही था, कि हम किसी visage protein DNA RNA को क्या कर सके, रिको गनाइज कर सके, पकड़ सके, पता कर सके उसके बारे में, ठीक है, इसलिए आपने हैविडेशन करवाया था, और हैविडेशन के लिए आपने probe use किया था, भूलना मत, ठीक है, तो बान लेते हैं कि अभी इसी sequence में पंपने है ऑगे बढ़ हाते हुए मैं, ऑर्टरेडियोग्राफी कदभं सींपली समझा रहा है, ठीक है, आर्टरेडियोग्राफी कदभं सींपली समझा रहा हुए, इस 76 is a technique using X-ray film to visualize molecules, The tools are fragment that have been radioactive labeled, अअच्छा ? आपने अभी जब हैविडेस्टन कर आया था ? तो ये प्रोब-solution लिखा था नौं इसमें प्रोब डाले थी कि नहीं ? तो ये प्रोब कैसे था rивать ? प्रोब के बारे मैं क्या बताया था ? कि वे entire based probe होता है और क्या बताया था है एक आध एक्ष्ट्र पॉइंट कुछ किसी क्या दे क्या इसमें बताया था मैं कि यह radio active labeled होता है और mostly हम जो यूज़ करते हैं वो fluorescent वाले यूज़ करते हैं करके ठीक है आप लोग को याद है इस जगह पर मैं बताया हूँ ध्यान से दिखिए mostly fluorescent probe ठीक है यानि कि मैं बोल सकता हूँ कि radio active labeled करा सकते हो आप डेक्टिव labeling के लिए यूज़ आप बोल सकते रेडेक्टिव लेबल्ड हो रहता है मतलब आप जो ये entire use करोगे न ठीक है वो कैसे होगा रेडेक्टिव लेबल्ड होगा ठीक है यहाँ पर डेनिक लिए स्पेसली लिखे थे न ये वे entire business probe ये कैसा होगा रेडेडियो एक्टिव लेबल्ड किसके केस में बोल रहा हूँ मैं mostly case में हाना mostly case में जोरी नहीं है यार कि हमेसे रेडेक्टिव लेबल्ड हो बट हम जो देने finger printing के सब में जो यूँज करते हैं उस पर रेडेक्टिव लेबल्ड यूज करते हैं ठीक है तो आट रेडेडियो ग्राफिय में क्या किया जा रहा है देखो यह जो पॉइंट यह दिख रहा है आप लोको न यहाँ पे देखि है बोलना चाहिए और इस यहाँ पे डोर होगा वो खूलेगा और उसमें आप वो नैलोन मेंब्रेन या जेल जो भी आप रखना चाहते हो रख दोगे ठीक है जिसमें रेडेक्टिव लेवल चीज़ दा ले थे आप ठीक है उसके दिए देखिए मैं वह मॉनिटर में देख लिए मैं अग्यों किना मान लेते कि यहां लिए पτε मैं राएप अपैर बना आ रहा हूं यह वही मसीन था यह वाला ठीक है अब जब इसमें हम 掰掰 szczतिक क्यूंक्यीज था उसमें इसका image आएगा क्या आएगा उसका image आएगा ठीक है वो image क्योंकि यह उससे link होगा computer के monitor से link होगा राइट तो वो जब image इसमें जब बनेगा तो तो आपको क्या लगता है कि वो जो gel था उसमें सभी band चमकते भी दिखाई दे रहे थे नहीं क्या आप देख पा रहे थे नहीं जब आप auto radiography यूज़ किये तब जाकर आपको वो जो gel था या जो nylon membrane था उसमें उसी जगह पे चमकता हो दिखाई देगा जहां पे क्या हुआ था hybridization हुआ था देखी यह जो मैं बना रहा हूँ आपको चमकता हो जो दिखा रहा हूँ ठीक है इस जगह पे क्या हुआ था hybridization हुआ था ठीक है मैं हनिला रंग में दिखा रहा हूँ बट mostly वो orange light orange color में दिखाई देता है ठीक है ठीक है न तो यहां पे आप जो देख रहे हैं वो क्या था यह orange color का जो बेंड दिख रहा है यही था वो hybridized band ठीक है यही था hybridized band ठीक है मतलब एक technique है जिसमें हम एक ऐसा machine के use करते हैं जिसमें हम किसी radioactive label को हम UV light XL light के माध्यम से हम उसको देख सकते हैं ठीक है जो चीज हम पहले नहीं देख पा रहे थे अब उसको हम देख पा रहे हैं यही था ठीक है तो यह बहुत important part में आप लोग को बताया है इसके बाद DNA fingerprinting एक formalty रहा गया अब DNA fingerprinting का उद्देश क्या था कि उसमें हम किसी crime scene पर पाए हुए कुछ sample है उसको suspect होता है जिसके उपर हमको सख रहता है कुछ भी तो उससे हम check करते हैं उसका sample DNA लेते हैं और उस crime scene के DNA से मिला के देखते हैं कि exact match खा रहा है कि नहीं तो यह मिला कि check करने क जो process है हम DNA fingerprinting के मादे हम से सीखेंगे कि कैसे वो करते हैं ठीक है इसके लावा कोई को यह बोलना चाहते कमालो कोई unknown children है जिसके हम को parent के बारे हम नहीं मालुम है तो जो उसके suspect parent थे उससे हम check करके देख सकते हैं कि यह उनका बच्चा है कि नहीं तो बहुत सारा application DNA fingerprinting काने व होने वाला है आटो रेडियोग्राफी सिंपली एक ऐसा टेक्निक है जिसमें आप कोई चीज को विजलाइज करते हैं या एक्स्रेल लाइट के मादियम से जिसको आप फिल्म के फॉर्म पे आप computer के स्क्रिम देखते हैं ठीक है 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 लेकिन हम DNA fingerprinting में कर रहे है राइट इसका मतलब यह नहीं कि यह टेक्निक सिर्फ DNA fingerprinting के लिए था ठीक है इसका अपना अपना application है तो DNA fingerprinting में पढ़ने वाले हैं पने इसको बट याद धर्मने कि हैबरेशन टेक्निक क्या था हैबरेशन टेक्निक सिंपल से एक ऐसा टेक्निक है जिसमें कोई RNA DNA को आप hybridize करते हैं ठीक है hybridize करते हैं ताकि हम उसको पता कर सके unknown fragment unknown gene को recognize कर सके यह hybridization टेक्निक क्या था यह देशे था ब्लॉटिंग क्या था तो ब्लॉटिंग क्या था ब्लॉटिंग सिंपली क्या था ब्लॉट में आप जेल को जेल में उपस्थित जो DNA आरने बैंड या प ठीक है तो यह था ब्लॉटिंग है अटो रेड़ ग्राफी मुझे उम्मिद है कि आप लोगे समझ आ गया होगा तो हम बहुत जल्दी नेक्स्ट ट्यूडियो बनाएंगे DNA फिंगर प्रिंटिंगे उपर ठीक है थैंक्यू